अच्छा हीरा, अब तू जा, गाड़ी छूटने तक रुकने की कोई जरूरत नहीं। अरे यार, नवीन अभी आता ही होगा, उसके साथ चली जाऊंगी।
विद्या सिन्हा का जन्म 15 नवंबर 1947 को मुंबई में हुआ था। वे एक फिल्मी परिवार से ताल्लुक रखती थीं। उनके पिता पृथ्वीराज कपूर के साथ जुड़ चुके थे। फिल्मों में आने से पहले विद्या ने एक मॉडल के रूप में अपने करियर की शुरुआत की और मिस बॉम्बे का खिताब भी जीता। उनकी पहली फिल्म थी राजा काका, लेकिन उन्हें असली पहचान मिली Rajnigandha से, जो एक साधारण लड़की की कहानी थी और इस फिल्म ने कई पुरस्कार जीते। Rajnigandha की सफलता के बाद विद्या सिन्हा का करियर आसमान की बुलंदियों पर पहुंच गया। उन्होंने ChhotiSiBaat और पति पत्नी और वो जैसी हिट फिल्मों में अभिनय किया। इन फिल्मों में विद्या ने एक साधारण भारतीय नारी की छवि को बड़ी सहजता और आत्मीयता के साथ निभाया। विद्या सिन्हा की प्रोफेशनल लाइफ जितनी सफल रही, उनकी निजी जिंदगी में उतने ही संघर्ष रहे। उन्होंने वेंकटेश्वरन अय्यर से शादी की, लेकिन 1996 में उनके पति का निधन हो गया। इसके बाद उन्होंने ऑस्ट्रेलिया में अपने जीवन का एक हिस्सा बिताया और फिर वापस भारत लौट आईं। दूसरी शादी और घरेलू हिंसा के कारण उन्हें कानूनी विवादों का सामना भी करना पड़ा। इन तमाम मुश्किलों के बावजूद उन्होंने कभी हार नहीं मानी और अपनी जिंदगी को बहादुरी से जीती रहीं। फिल्मों के बाद विद्या सिन्हा ने टेलीविजन की ओर रुख किया। उन्होंने काव्यांजलि और कबूल है जैसे टीवी धारावाहिकों में भी यादगार भूमिकाएं निभाईं। उनकी टेलीविजन में वापसी को भी दर्शकों का भरपूर प्यार मिला। 15 अगस्त 2019 को विद्या सिन्हा का निधन हुआ।